नमस्कार साथियों, आप लोग को स्वागत है हमारे चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे आप लोगों का जो बिहार बोर्ड का टेंथ का एग्जामिनेशन होने वाले हैं 2024 में, उसका आप लोग को चैप्टर वाइज यहाँ पर फिजिक्स में हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवा रहे हैं। सभी सब्जेक्ट का आप लोग को यहाँ पर ऑब्जेक्टिव प्रश्न मिल जाएंगे, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिजिक्स का chapter number three electric current के बारे में। इससे पहले हमने इससे रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्टिव हो सकते थे उसका हमने चार से पाँच वीडियो में हमने और दे दिए हैं, और जो बचा हुआ है उसमें इस वीडियो में आप लोगों को देने वाले हैं। तो आज इससे पहले हम क्वेश्चन नंबर 120 तक आप लोगों को बता चुके हैं। आज की इस वीडियो में बताएंगे क्वेश्चन नंबर 121 से। जैसा कि आप लोग पहला प्रश्न देख सकते हैं दिया गया है कि जैसा कि आप लोगों को यहाँ पर दिख पा रहा होगा कि यहाँ पर दिया गया है कि एक विद्युत बल्ब का तंतु जिसका प्रतिरोध 1100 ओम है, ठीक है, यहाँ पर 1100 लिखा हुआ है, दो मिस्टेक हो गया, ठीक है, 1100 ओम है, तो 220 वोल्ट के स्रोत से जो विद्युत धारा लेगी उसका मान क्या होगा। यानी कि यहाँ पर आप लोग को ये पूछा है कि विद्युत धारा का मान, आई का मान यहाँ पर आप लोगों को पूछा गया है, ठीक है, कि उसका मान क्या होगा अगर 220 वोल्ट यहाँ से स्रोत लिया जा रहा है जिसमें 1100 ओम का जो प्रतिरोध लगा हुआ है। तो यहाँ पर वोल्ट की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को 220 वोल्ट है, वोल्ट आप लोग को 220 वोल्ट है। वहीं बात कर लेते हैं यहाँ पर आप लोगों का आर आर यानी कि प्रतिरोध के बारे में। प्रतिरोध जो है 1100 ओम है, 1100 ओम है, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को पूछा क्या है, तो यहाँ पर आप लोग पूछा गया धारा पूछा गया, तो धारा का फॉर्मूला क्या होता है, तो I equal to we बटा R, I equal to V बटा आर होता है। तो भी का मान कितना दिया गया, तो भी का मान 220 वोल्ट दिया गया, आर का मान ग्यारह सौ वोल्ट, ग्यारह सौ ओम दिया गया, तो भी का मान 220 और आर का मान दिया गया 1100 ओम। तो यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस, ये दो ऊपर चला जाएगा और ये जो जीरो सिर्फ बचा है नीचे, तो दो बटा दस हो जाएगा। तो इसको जब आपको लोग कन्वर्ट कीजिए तो जीरो पॉइंट टू हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू एम्पियर। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू एम्पियर इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दो पे, क्वेश्चन नंबर एक सौ बाईस पे, एक सौ बाईस में दिया गया है कि एक विद्युत हीटर की कुंडली जिसका प्रतिरोध 550 है, पाँच सौ पचास ओम है, 220 वोल्ट के स्रोत से जो विद्युत धारा लेगी उसका मान क्या होगा। जब सेम टू सेम प्रश्न यहाँ पर दिया गया, सिर्फ डाटा आप लोगों का चेंज किया गया। इसमें भी आप लोगों का आई का मान निकालने के लिए, आई का मान निकालने के लिए आप लोग ये फार्मूला लगा सकते हैं भी बटा आर, जिसमें आप लोग को भी का मान 220 वोल्ट दिया गया और यहाँ पर प्रतिरोध का जो मान दिया गया 550। तो यहाँ पर जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, दो ग्यारह बाईस हो जाएगा और यहाँ पर दो पचे यहाँ पे पचपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा I equal to two by five, I equal to two by five इसका सॉरी, यहाँ पर आप लोगों को टाइपिंग मिस्टेक हुआ, यहाँ पर जो पाँच सौ पचपन दिख रहा है सिर्फ पचपन ओम है, ठीक है। तो यहाँ पर पचपन ओम कटेगा तो ग्यारह पच्चीस पचपन और यहाँ पर ग्यारह दूनी बाईस, ऊपर बीस बचेगा, बीस बचेगा तो यहाँ पर आप लोगों को पंचों का बीस यानी कि चार एम्पियर। यहाँ पर भी आप लोगों का टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, चार एम्पियर लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस पे, क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस में दिया गया है, क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस में दिया कि तीस तथा बासठ प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ा गया है। तीस तथा बासठ प्रतिरोधों को तीस ओम और बासठ प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ा गया तथा इस संयोजन को पाँच वोल्ट की बैटरी तथा तीस प्रतिरोध के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा गया तो बासठ प्रतिरोध के सिरों को मध्य विभवांतर क्या होगा, ये आप लोगों को प्रश्न में पूछा गया है। यहाँ पर आप लोगों को क्वेश्चन में टाइपिंग मिस्टेक किया गया, जिसमें आप लोग हम बताए थे सबसे पहले यहाँ पर थ्री ओम है, ठीक है, यहाँ पर सिक्स ओम है और यहाँ पे आप लोगों का थ्री ओम है और यहाँ पर भी सिक्स ओम है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन ये दिया गया है कि दो समानांतर क्रम में दो प्रतिरोध इस प्रकार से लगे हुए हैं, देखिए इस प्रकार से, इस प्रकार से समानांतर क्रम में दो प्रतिरोध लगे हुए हैं, एक है थ्री ओम और एक है सिक्स ओम, ठीक है, इस प्रकार से लगे हुए हैं। उसके बाद फिर आप लोग कहा कि एक बैटरी जुड़ा हुआ है पाँच वोल्ट का, पाँच वोल्ट का एक बैटरी जुड़ा हुआ है, फाइव वोल्ट। उसके बाद फिर आप लोग कहा गया है तथा तीन ओम प्रतिरोध के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, तो तीन ओम प्रतिरोध के साथ श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर तीन ओम है। इसको आप लोग समानांतर क्रम में ये वाला, यहाँ पर देखिए ये वाला और ये वाला समानांतर क्रम में, इन दोनों को समानांतर क्रम में इस प्रकार से निकालिएगा, I equal to I R one plus I R two equal to हो जाएगा one by three plus one by six. कौन सा यहाँ पर लिया गया है, तो ये वाला लिए है वन बाई ये थ्री ओम लिया है और यहाँ पर सिक्स ओम लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग हो जाएगा one by three plus one by six, तो यहाँ पर आप लोग को जो हो जाएगा सिक्स नीचे आ जाएगा, यहाँ पर तीन ऊपर दो प्लस वन, तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री बाई टू और यहाँ हो जाएगा one R E equal to three by sorry three by six, तो तीन दूनी छः हो जाएगा यानी एक बटा दो, तो एक बटा दो हो गया। तो यहाँ पर I R equal equivalent हो जाएगा दो एम ओम, दो ओम यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग पता चल गया इसका जो ओवरऑल मान है वो कितना है, दो ओम के बराबर है। ये दो ओम और ये तीन ओम श्रेणी क्रम में हो गया, तो इसको जोड़िएगा तो हो जाएगा पाँच, पाँच ओम, तो ये पाँच ओम बन गया। तो अब देखिए क्वेश्चन में क्या बन गया, पाँच ओम बन गया और यहाँ पर पाँच वोल्ट का बैटरी है, ठीक। तो यहाँ पर आप लोगों का पाँच वोल्ट का बैटरी है, तो यहाँ से आई का मान निकाल सकते हैं। आई का मान होता है भी बटा आर, तो यहाँ पर आप लोगों को ऊपर पाँच वोल्ट चला जाएगा, नीचे फिर पाँच ओम आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा वन एम्पियर। यानी कि आई का मान यहाँ से आप लोगों को पता चल गया कि जो आई का मान है, जो आई का मान है वो वन एम्पियर है, वन एम्पियर है, ठीक है। उसके बाद देखिए उसके बाद फिर आप लोग क्या कहा गया कि श्रेणी क्रम में जोड़ा गया सिक्स ओम प्रतिरोध के सिरों के बीच के मध्य विभवांतर निकालें। तो किसके बीच निकालना है, तो यहाँ पर देखिए सिक्स ओम कौन सा है, ये वाला है। यहाँ पर आप लोग को रेड कलर से दिखा रहे हैं, ये वाला सिक्स ओम है। तो इसके बीच के मध्य विभवांतर निकालना है, ये आप लोग को कहा गया है। तो इसके मध्य बीच विभवांतर निकालना है, तो इसका ओवरऑल कितना हुआ था, two ampere, sorry two ohm, दो ओम हुआ था। तो यहाँ पर दो ओम जो है, दो ओम हुआ था, तो यहाँ पर दो ओम कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। तो दो ओम हुआ था तो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू दो ओम था। और यहाँ से जो आप लोगों का धारा प्रवाहित हो रही है, यहाँ से जो धारा प्रवाहित हो रही है, तो यहाँ से आप लोग को I one हो जाएगा, यहाँ से आई टू हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग को पता चला कि जो धारा प्रवाहित हो रही है ओवरऑल में, तो ओवरऑल में जो धारा यानी कि दो ओम में जो धारा प्रवाहित हो रही है वो कितना हो रही है, तो आप लोग को पता चल गया कि I equal to one ampere हो रही है, क्योंकि आप लोगों ने निकाला था। अब जो है आप लोगों को पूछा क्या था कि भी इक्वल टू बताएं, तो भी इक्वल टू होता I R, तो यहाँ पर हो जाएगा वन इंटू टू यानी कि टू वोल्ट, इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, option number A two volt. चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस पे, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस में क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस में दिया गया है कि किसी सिक्स ओम के प्रतिरोध, यहाँ पर भी आप लोग को ये जो टू फालतू में आप लोग को दिख रहा है ये मिस्टेक से लिखा गया होगा, सिक्स ओम के प्रतिरोध प्रतिरोधक के सिरों से बैटरी को संयोजित करने पर प्रति सेकंड दो सौ सॉरी प्रति सेकंड चौबीस सेकंड ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर क्या होगा। यहाँ पर जो ऊष्मा जो उत्पन्न हो रही है जो प्रति चौबीस सेकंड में, तो उसका प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर यहाँ पर भी का मान पूछा गया, ठीक है, भी का मान यहाँ पे पूछा गया, भी का मान यहाँ पे पूछा गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन में यहाँ पर दिया गया, यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर सिक्स ओम पर का प्रतिरोध दिया गया, साथ में यहाँ पर संयोजित जो किया गया है चौबीस जूल यहाँ पर लिखा है, चौबीस जूल ऊष्मा प्रति सेकंड उत्पन्न कर रही है, तो प्रतिरोध पूछा यानी कि आर का मान यहाँ पर पूछा गया, ठीक है। तो आर का मान यहाँ पर बताना। सबसे पहले बता दें कि जो यहाँ पर दिया क्या गया है, तो आप लोगों को आर का मान दिया गया है सिक्स ओम, सिक्स ओम, ठीक है। उसके बाद फिर आप लोगों को दिया गया है हीट की बात करें तो हीट आप लोगों को दिया गया चौबीस जूल, चौबीस जूल आप लोगों को यहाँ पर हीट दिया गया। और यहाँ पर जो है आप लोगों का जो फार्मूला होता है H equal to, H equal to formula होता है H equal to I square R T, ठीक है, ये आप लोगों का फार्मूला होता है। तो आई स्क्वायर यहाँ से निकालिएगा, यानी कि I equal to निकालिएगा तो यहाँ पर हो जाएगा अंडर रूट एच बटा I R T, इधर चला जाएगा तो नीचे चला जाएगा तो आर टी, तो यहाँ से हो गया एच ऊपर चौबीस जूल और नीचे R equal to six into T equal to one, यहाँ पर अंडर हो जाएगा छः चौका चौबीस, ये चार जो है दो बाहर निकलेगा यानी कि दो एम्पियर। तो यहाँ से आप लोग को ये पता चल गया कि धारा का जो मान है वो दो एम्पियर है, ठीक है। जो धारा का मान क्या है, दो एम्पियर है। उसके बाद देखिए, उसके बाद आप लोग क्या कहा गया था, आर का मान यहाँ पर पता ही है आप लोगों का, आर का मान कितना है, सिक्स ओम है। यहाँ पर आप लोगों का प्रतिरोध के सिरों का विभवांतर यानी कि वोल्ट निकालने के लिए, विभवांतर निकालने के लिए बोला गया है। तो यहाँ पर आर का मान सिक्स ओम पता ही है। तो यहाँ पर आप लोगों को we equal to हो जाएगा I R, I R, तो यहाँ पर हो जाएगा I R equal to two into six equal to twelve, equal to twelve volt इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इसके आगे वाले प्रश्न पे, क्वेश्चन नंबर 125 में, 125 में दिया गया कि निम्नलिखित में कौन सा व्यंजक विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है। निम्नलिखित में कौन सा व्यंजक विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा 125 नंबर का option number D I R. I R जो है विद्युत शक्ति, विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति का निरूपित नहीं करता, क्योंकि I R जो है V equal to I R यानी कि भी को यानी विभवांतर को निरूपित करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 126 में, क्वेश्चन नंबर 126 में दिया कि यदि किसी परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर भी है तथा उसमें धारा आई प्रवाहित हो रही है, समय तक प्रवाहित होती है तो शक्ति क्या होगी। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो 126 का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इनके भी आई यहाँ पर होना चाहिए था, पावर यहाँ पर पूछा गया था भी आई यहाँ पे होना चाहिए था। 126 को हो जाएगा बी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 127 पे, क्वेश्चन नंबर 127 में दिया गया विद्युत परिपथ की शक्ति होती है, विद्युत परिपथ की जो शक्ति होती है वो क्या होती है। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D V square by R, V square by R होती है, वी स्क्वायर बाई आर होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ, क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस पे, क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस में दिया निम्नलिखित में से कौन सा मात्रक बाट के बराबर नहीं है, यानी कि इनमें से कौन सा जो मात्रक है बाट के बराबर नहीं है, यानी कि उस बाट के बराबर नहीं है, यानी कि पावर की जो मात्रक है वो नहीं है इनमें से, ये आप लोगों को पूछा गया। तो एक सौ अट्ठाईस का सही उत्तर हो जाएगा option number D two square ohm, ये जो है बाट के मात्रक के बराबर नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस पे, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस में दिया गया यदि किसी प्रतिरोध में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा दुगनी हो जाए, यानी कि किसी प्रतिरोध यानी आर प्रतिरोध में जो धारा है, ठीक है, पहले मान लीजिए कि आई था, अब क्या बोला गया कि टू आई हो जाए यानी दुगनी हो जाए। पहले क्या था, आई था, पहले आई था, अब क्या होगा टू आई हो गया धारा। तो यहाँ पर पूछा गया कि उष्मा होगी यानी उसका उष्मा कितना होगी। देखिए उष्मा का जो फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर टी, ठीक है। तो देखिए धारा जैसे ही डबल यहाँ पर होगा, जैसे ही यहाँ पर डबल होगा धारा, ठीक है, तो यहाँ पर उष्मा भी डबल हो जाएगा, उष्मा भी डबल हो जाएगा। तो एक सौ उनतीस का सही उत्तर हो जाएगा, सॉरी, तो यहाँ पर यहाँ पर धारा को डबल कीजिएगा, धारा को डबल कीजिएगा तो यह स्क्वायर पर रहेगा तो चार हो जाएगा, तो यानी कि चार गुना उष्मा हो जाएगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चौगुनी हो जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 130 में, क्वेश्चन नंबर 130 में दिया गया है कि अस्थिर विभवांतर पर किसी विद्युत परिपथ का प्रतिरोध आधा कर दिया था। अस्थिर विभवांतर पे जो है प्रतिरोध जो है आधा कर दिया था, यानी कि पहले प्रतिरोध आर था, अब आधा कर दिया गया, तो उत्पन्न उष्मा होगी। उत्पन्न उष्मा पर जो प्रभाव है क्या पड़ेगा, तो उस उत्पन्न उष्मा क्या होगा, तो आई स्क्वायर आर टी इसका फॉर्मूला होता है। यहाँ पर आप लोग इसको आधा कर दीजिएगा तो इधर भी आधा हो जाएगा, इधर भी आधा हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा 130 नंबर का ऑप्शन नंबर बी, सॉरी ये इधर जाएगा तो यानी कि दुगना हो जाएगा, सॉरी इसका क्या हो जाएगा दुगना हो जाएगा 130 नंबर का। चलिए क्वेश्चन नंबर 131 में, क्वेश्चन नंबर 131 में दिया किसी परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को उष्मा बदल देता है कहा जाता है। विद्युत ऊर्जा को उष्मा बदलता है उस परिपथ का वह गुण वो क्या कहलाता है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा 131 नंबर का ऑप्शन नंबर सी प्रतिरोध कहलाता है। प्रतिरोध जो है विद्युत ऊर्जा को उष्मा में बदल देता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 132 में, 132 में दिया निम्नलिखित में से कौन सा मात्रक बाट के बराबर नहीं है। इनमें से कौन सा ऐसा मात्रक है जो बाट के बराबर नहीं है। तो 132 का सही उत्तर हो जाएगा option number D V square by V square ohm इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 133 में, क्वेश्चन नंबर 133 में दिया गया दो प्रतिरोधों ए इक्वल टू बाईस तथा बी इक्वल टू चालीस के समानांतर परिपथ से समापन सपान जो है विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो ए तथा बी में उत्पन्न उष्मा का अनुपात क्या होगा। 133 में आप लोगों को पूछा है कि यहाँ पर जो प्रश्न आप लोग को दिया गया मेनली यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक जो है इस प्रकार से आप लोग को दिया गया कि पहला जो प्रतिरोध है और दूसरा जो प्रतिरोध है और समानांतर क्रम में इस प्रकार से जुड़ा हुआ है और धारा जो है आई प्रवाहित हो रही है, धारा आई प्रवाहित हो रही है। इसमें आप लोग क्या किया गया है, इसमें आप लोगों का भी वोल्ट पर जुड़ा हुआ है, भी वोल्ट पे जुड़ा हुआ है, ठीक है, भी वोल्ट पे जुड़ा हुआ है, जिसमें ए और बी का उष्मा उत्पन्न कितना होगा ये आप लोगों को पूछा गया है। तो यहाँ पर आप लोगों का 22 ओम है, तो यहाँ पर आप लोगों का 22 ओम है और यहाँ पर आप लोगों का 40 ओम है, 22 ओम और 40 ओम। यहाँ से आप लोग निकाल सकते हैं आई वन इक्वल टू, क्योंकि यहाँ पर इधर जाएगा I one और इधर जाएगा आई टू, तो यहाँ से निकालिएगा I one equal to V one, V one, V one बटा वी वन बटा कितना हो जाएगा, तो यहाँ से हो जाएगा वी वन बटा आर. और यहाँ पर जो क्वेश्चन में दिया गया है बाईस, बाईस लिखा हुआ है, बाईस नहीं है दो ओम लिखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर चार ओम लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर दो ओम और यहाँ पे चार ओम लिखा हुआ है, ठीक है। तो I one equal to हो जाएगा वी वन बाई आर का मान दिया गया है दो ओम, फिर आई टू निकालिएगा तो आई टू का मान हो जाएगा वी टू बाई फोर। यहाँ पर वी वन और we to समान है, क्योंकि जब भी समानांतर क्रम होते हैं तो आप लोगों ने पढ़ा होगा तो समानांतर क्रम में जो भी विभवांतर का मान है वो समान होता है। तो यहाँ पर V one equal to V होगा भी होगा और यहाँ पर भी भी होगा, ठीक है, यहाँ पर भी भी होगा। तो यहाँ पर आप लोग को निकाल सकते हैं I one I two equal to इस प्रकार से। तो I one equal to आ गया भी बाई टू और आई टू इक्वल टू आ गया भी बाई फोर। यहाँ से आप लोगों को ये पता चल गया, ठीक है, क्योंकि वी वन और we to जो है समानांतर है, इसलिए इसमें भी भी, भी लग गया, इसमें भी भी लग गया। चलिए आगे क्या कहा, आगे आप लोग कहा कि उसमें दो ओम के उत्पन्न ऊष्मा यहाँ पर पूछा गया, दो ओम पर उत्पन्न ऊष्मा पूछा गया। जैसा कि आप लोग क्वेश्चन में देख सकते हैं, ए तथा बी में उत्पन्न ऊष्मा का अनुपात क्या है, यानी कि ए पर ए जो है कितना ओम है, तो दो ओम है, तो यहाँ पर दो ओम पर ऊष्मा पूछा गया। तो एच इक्वल टू निकाल देना है दो ओम पे, तो आई स्क्वायर आर टी इसका हो जाएगा, आई स्क्वायर आर टी। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा एच वन हो गया, ठीक है, एच वन हो गया। तो H one equal to I square दिया गया था, तो I one निकाले थे आप लोग, तो I one जो था भी बाई टू था, I one यहाँ पर भी बाई टू दिया गया, ठीक है, मतलब निकाले थे, भी बाई टू हो जाएगा, तो I one का स्क्वायर, तो I one का स्क्वायर हो जाएगा आर टी, आर और टी, तो यहाँ पर हो जाएगा आर इंटू टी, ये आप लोगों का हो जाएगा। तो एच वन इक्वल टू आप लोग कैलकुलेशन कीजिएगा, तो यहाँ पर आप लोगों का एच वन इक्वल टू आ जाएगा V square by two into T. उसी प्रकार से आप लोगों का सेम फार्मूला लगा के एच टू निकालना है, तो एच टू जो आ जाएगा सेम फार्मूला लगा के निकालना है, जैसे कि हम निकाल के दिखाया था I two square into R into T. तो आई टू इक्वल टू कितना दिया गया निकाले हैं, तो आई टू इक्वल टू आप लोगों ने निकाला होगा, आई टू इक्वल टू आप लोगों ने निकाला होगा V by four, V by four, तो I two equal to V by four हो जाएगा, तो भी का square into R into T, ये आप लोगों को हो जाएगा। उसी प्रकार से एच टू यहाँ पर कैलकुलेशन कीजिएगा, तो एच टू इक्वल टू हो जाएगा V by four V, V square by four into T, V square by four into T, ठीक। तो यहाँ पर हो जा हो जाएगा V square by two into T और इधर हो जाएगा V square by four into T. इस प्रकार से एच वन और एच टू निकाल गया। आप लोग को पूछा क्या था प्रश्न में, आप लोगों को पूछा था कि उसका उत-, उष्मा उत्पन्न का अनुपात चाहिए, तो आप लोग को यहाँ से पता चल गया कि एच वन बराबर वी स्क्वायर बाई टी है, तो यहाँ पर हो जाएगा एच वन बटा एच टू, ऊपर पता चल गया V one V by two by T यहाँ हो जाएगा, V square by V square है तो वी स्क्वायर हो जाएगा, नीचे हो जाएगा वी स्क्वायर बाई सोलह टी, टी से टी कैंसिल, वी स्क्वायर से वी स्क्वायर कैंसिल, ऊपर हो गया वन बटा टू, नीचे हो गया सोलह, यहाँ पर एक दो अठी सोलह, यहाँ हो जाएगा यानी कि आठ अनुपात एक इसका सही उत्तर हो जाएगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस पे। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस में क्या दिया गया? क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस में क्या दिया गया? एक सौ चौंतीस में दिया गया विद्युत हीटर में तार की कुंडली के लिए किस तत्व का व्यवहार किया था? विद्युत हीटर में तार की कुंडली के लिए किस हीटर का उपयोग किया जाता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि नाइक्रोम तार का उपयोग किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस में, क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस में दिया दो सौ बीस वोल्ट पर किसी विद्युत बल्ब से पाँच बटा ग्यारह की धारा प्रवाहित होती है तो बल्ब की शक्ति होती है, तो बल्ब की शक्ति क्या हो जाएगी? तो एक सौ पैंतीस का सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो एक सौ पैंतीस का सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो इसका क्या करना है, इसका आप लोगों को पता होगा कि यहाँ पर आप लोगों को दिया गया है विद्युत बल्ब से पाँच बटा ग्यारह की धारा, यह एम्पियर दिया गया, ठीक है, पाँच बटा ग्यारह है तो I equal to दिया गया है पाँच बटा ग्यारह एम्पियर, एम्पियर। और यहाँ पर आप लोगों का जो वोल्ट दिया गया है दो सौ बीस वोल्ट दिया गया है, तो यहाँ से आप लोग निकाल सकते हैं R equal to, R equal to, R equal to V बटा आई। तो भी का मान आप लोग को यहाँ से पता ही है, भी का मान दो सौ बीस वोल्ट है, दो सौ बीस वोल्ट, और आई का मान जो है, आई का मान जो है पाँच बटा ग्यारह है, आई का मान पाँच बटा ग्यारह है, ठीक है। तो यहाँ पर पंचों का बीस, पंचों का बीस, तो यहाँ से हो जाएगा, आप लोग निकाल लीजिएगा आर का मान यहाँ से, तो यहाँ से आप लोग का आर का मान जो है सौ वाट आ जाएगा, ठीक है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सौ वाट इसका सही उत्तर आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस पे, क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस में क्या दिया गया, क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस में दिया गया कि पच्चीस वाट तथा एक, एक हज़ार, सॉरी, पच्चीस वाट तथा सौ वाट के बल्ब समानांतर क्रम में जुड़ा हुआ है। इस प्रकार से आप लोगों को जुड़ा हुआ है, एक पच्चीस वाट का जुड़ा हुआ है और एक सौ वाट का जुड़ा हुआ है, ठीक है। दोनों समानांतर क्रम में जुड़े हुए हैं, ठीक है, दो बल्ब। तो दोनों बल्ब में कहा गया कि कौन सा जो बल्ब है अधिक प्रकाशित करेगा, पच्चीस वाला या सौ वाला। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, एक सौ छत्तीस नंबर का, एक सौ छत्तीस नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सौ वाट वाले बल्ब का। जब भी आप लोगों का जो है समानांतर क्रम में कोई बल्ब जुड़ा रहेगा तो जिसमें ज़्यादा वाट रहेगा वो सबसे ज़्यादा जुड़ेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस पे, क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस में दिया गया कि यदि साठ वाट तथा चालीस वाट के दो बल्ब श्रेणी क्रम में जोड़ दिए गए हैं तो, तो बताएँ कि कौन सा बल्ब सबसे अधिक प्रकाशित करेगा। तो यहाँ पर आप लोग एक सौ सैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चालीस वाट वाले बल्ब अधिक प्रकाशित करेगा। यानी कि जब भी आप लोगों को श्रेणी क्रम में दिया रहेगा, श्रेणी क्रम में दिया रहेगा, ठीक है, श्रेणी क्रम में दिया रहेगा तो समझ जाएगा जो सबसे कम वाट का रहेगा वो सबसे ज़्यादा प्रकाशित करेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस में, क्वेश्चन नंबर एक सौ एक सौ अड़तालीस में दिया गया, क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस में दो बल्ब जो है, दो बल्ब हैं जिसका इस प्रकार से दो बल्ब दिए गए हैं, ठीक है, जिसमें आप लोग को पंद्रह वाट और दो सौ बीस 220 वोल्ट दिया गया 220 वोल्ट दिया गया। इसी प्रकार से 60 वाट और 220 वोल्ट दिया गया 220 वोल्ट दिया गया, ठीक है। इस प्रकार से आप लोगों को दिया गया। तो यहाँ पर आप लोग निकाल लीजिएगा, पी वन इक्वल टू हो जाएगा formula, P one equal to, P one equal to हो जाएगा वी स्क्वायर बाई are, और इधर हो जाएगा P two equal to V square by R. तो यहाँ पर पी वन का मान निकाल लीजिएगा तो पी वन हो जाएगा P one equal to V का मान कितना था, वी का मान यहाँ पर दिया गया दो सौ बीस वोल्ट, तो वी का मान दो सौ बीस इंटू दो सौ बीस हो जाएगा ऊपर में, क्योंकि वी स्क्वायर है। तो यहाँ पर आर का मान हो गया, हो जाएगा आर का मान यहाँ पर नहीं दिया गया है, यहाँ पर पी वन का मान दिया गया, तो पी वन का मान यहाँ पर लिख सकते हैं, तो पी वन इधर आएगा, इधर आर कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर पी वन आ जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा पच्चीस वाट। उसी प्रकार से पी टू निकालना है, पी टू निकालना है तो पी टू में भी आप लोगों को सेम दिया गया, दो सौ बीस वोल्ट दिया गया और नीचे यहाँ पर आर दिया गया, तो आर इधर आएगा, इसको आर यहाँ पर कर देना है और पी टू को यहाँ कर देना है। तो पी टू को वहाँ पर करेंगे तो पी टू का मान क्या था, तो साठ वाट था, तो साठ वाट यहाँ पर आ जाएगा। अब इसको कैलकुलेशन करना है, इसको जब आप लोग काटिएगा तो यहाँ पर हो जाएगा चौवालीस, हाँ इधर भी चौवालीस, इसको गुना कर दीजिएगा, चौवालीस इंटू चौवालीस, तो चौवालीस इंटू चौवालीस कीजिएगा तो आ जाएगा उन्नीस सौ छत्तीस। उसी प्रकार से यहाँ पर आप लोग गुना कर दीजिए, जीरो से जीरो कैंसिल, उस पर से यहाँ करने पर तो आप लोगों का आ जाएगा, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो इसको जब आप लोग कैलकुलेशन कीजिएगा तो आप लोगों का लगभग इसका आर वन बटा are to जो आएगा, R one by R two आएगा फोर बाई वन। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो आप लोग हमने इलेक्ट्रिक करंट से रिलेटेड जितने भी प्रश्न हो सकते थे सारे हमने करवा दिए इस वीडियो में। आज इसके बाद आप लोग को चैप्टर नंबर फोर का जो भी ऑब्जेक्टिव होगा आप लोग को अगले वीडियो में हम करवाएंगे। धन्यवाद।